नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का Solution Abhishek यूट्यूब चैनल में। friends, आपको और आपके पूरे परिवार को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज के ही दिन मतलब 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों से पूरे 200 वर्ष बाद हम लोगों को आज़ादी मिली थी। तो आज के इस दिन को आप लोग धूमधाम से एंजॉय करिएगा, अपने घरों पर तिरंगा लहराइएगा और धूमधाम से मिठाइयाँ बांटिएगा। इस Video में स्वतंत्रता दिवस से रिलेटेड टॉप 60 प्लस क्वेश्चन इस Video में कवर करेंगे। सारे क्वेश्चन जो हैं एमसीक्यू टाइप्स हैं, तो आपको स्कोर जरूर बताना है कि आप लोगों ने 60 प्लस में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो Video के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए Video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए Video को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, पंद्रह अगस्त 2022 को स्वतंत्रता दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा 15 अगस्त 2022 को जो है स्वतंत्रता दिवस की जो है छिहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई है। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन इस करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा पिंगली वेंकैया। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का डिजाइन जो है पिंगली वेंकैया ने किया था। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, अपना देश भारत अंग्रेजों से कब स्वतंत्र हुआ था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा 15 अगस्त 1947 को। तो ऑप्शन जो इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अपना देश भारत अंग्रेजों से 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था, इसी दिन मतलब 15 अगस्त को। तो इसी दिन हम लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, 15 अगस्त को कौन कौन से देश अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं? तो आपको बताना है कि 15 अगस्त को भारत के अलावा और कौन-कौन से देश जो हैं अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो सबसे पहला है बहरीन, दूसरे में जो है और ये उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया और जो है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो जो है ये भी मनाता है 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस। और जो है लीचटेनस्टेन, लीचटेनस्टेन ये भी देश जो है ये भी स्वतंत्रता दिवस मनाता है 15 अगस्त को। तो भारत के अलावा ये जो, ये जो पांच देश हैं ये भी मनाते हैं 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस। तो ये भी आप याद रखें, इनको भी 15 अगस्त को ही आज़ादी मिली थी, तो ये भी आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और जो है चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज होता है ये, तो इसकी जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है? तो भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है इसकी जो ये चौड़ाई है ये कितनी होती है? तो ये तीन होती है और ये जो होती है ये दो होती है। तो इसका जो है दो होता है यहाँ पे दो।
तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात पूछा है तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तीन और टू, तीन रेशियो टू मतलब तीन अनुपात दो का जो है राष्ट्रीय अपना ध्वज होता है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा में बने चक्र को क्या कहते हैं? तो भारतीय जो जो तिरंगा होता है, जैसे आप लोग देख लीजिए, ये जो है लोगो में आप लोग देख लीजिए, ये तिरंगा जो है, ये तिरंगा में जो ये चक्र होता है, इस चक्र को क्या कहते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अशोक चक्र कहते हैं। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा में बने अशोक चक्र किस रंग का होता है? तो भारत भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, इसमें जो अशोक चक्र होता है, जैसे आप लोग लोगों में देख लीजिए, ये जो अशोक चक्र है, इसमें जो ये चक्र किस रंग का होता है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये गहरा नीला रंग का होता है। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे झंडे में चरखे की जगह चक्र कब अस्तित्व में आया था? तो जो पहले तिरंगा होता था तो तिरंगा में जो है पहले चरखा होता था, चरखा के बाद जो है चक्र कब अस्तित्व में आया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है चरखे की जगह जो है चक्र जो आया है, अशोक चक्र आया है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का क्या नाम है? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज का नाम है तिरंगा, तो आप सभी को पता होगा ये। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को कहाँ से लिया गया है? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को कहाँ से लिया गया है? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर जो अशोक चक्र है ये कहाँ से लिया गया? तो ये लिया गया सारनाथ अशोक स्तंभ से। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति जो हैं ये हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ऑप्शन जो इसका जो है बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है, स्वतंत्र भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले उपराष्ट्रपति जो थे ये कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, स्वतंत्र भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है, स्वतंत्र भारत के पहले गृह और सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले गृह और सूचना प्रसारण मंत्री जो थे ये कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री जो थे ये थे कौन? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन जो इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री जो वित्त मंत्री थे ये कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन बी आर के शनमुखम चेट्टी। ये थे जो है स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री जो थे ये थे बलदेव सिंह। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, स्वतंत्र भारत के पहले रेल एवं परिवहन मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले रेल और परिवहन मंत्री जो थे ये थे कौन? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डॉक्टर जॉन मथाई, ये थे भारत के पहले रेल और परिवहन मंत्री। ऑप्शन जो इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, स्वतंत्र भारत के पहले वाणिज्य मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले वाणिज्य मंत्री जो थे ये थे C H Bhabha. C H Bhabha थे भारत के पहले जो है वाणिज्य मंत्री, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, स्वतंत्र भारत के पहले खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? तो भारत के खाद्य और जो कृषि मंत्री हैं स्वतंत्र भारत के पहले, तो ये हैं कौन? तो ये हैं इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं भारत के पहले खाद्य और कृषि मंत्री हैं। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री जो थे ये कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका जो है डी करेक्ट हो जाएगा, राजकुमारी अमृत कौर जो हैं ये स्वतंत्र भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, स्वतंत्र भारत के पहले उद्योग और आपूर्ति मंत्री कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो थे ये थे भारत के पहले उद्योग और आपूर्ति मंत्री। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले संचार मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के संचार मंत्री पहले कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, रफ़ी अहमद किदवई जो हैं ये स्वतंत्र भारत के पहले संचार मंत्री थे। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री जो थे ये थे कौन? बाबू जगन जगजीवन राम। तो बाबू जगजीवन राम जो थे ये स्वतंत्र भारत के पहले श्रम मंत्री थे। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री जो थे ये थे डॉक्टर जॉन मथाई। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, भारत के पहले रेल मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले रेल मंत्री और स्वतंत्र भारत के पहले रेल मंत्री दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं। ये जो है आज़ादी से पहले की बात हो रही है और ये जो है आज़ादी के बाद बाद की बात हो रही है। तो आज़ादी से पहले भारत के पहले जो रेल मंत्री थे ये थे आसिफ अली। अगर बात की जाए स्वतंत्र भारत के बाद जो है, जब भारत स्वतंत्र हो चुका था उसके बाद जो है रेल मंत्री कौन थे? तो ये थे डॉक्टर जॉन मथाई। ये हैं स्वतंत्र भारत के पहले जो है रेल मंत्री और ये है जो है स्वतंत्रता से पहले की बात हो रही है। तो ये दोनों क्वेश्चन को आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है, स्वतंत्र भारत के पहले कार्य खान और ऊर्जा मंत्री कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, नरहर विष्णु जो है गाडगिल। ये हैं भारत के पहले कार्य खान और ऊर्जा मंत्री। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, स्वतंत्र भारत के पहले राहत और पुनर्वास मंत्री कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये केसी नियोगी। केसी नियोगी थे स्वतंत्र भारत के पहले राहत और पुनर्वास मंत्री। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे कौन? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा लॉर्ड माउंटबेटन। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, स्वतंत्र भारत के पहले वाइसराय कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले वाइसराय जो थे ये कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री जो है, स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे जो है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारत के एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी या फिर सी राजगोपालाचारी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था ये कौन था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग था। तो ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स जो है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग की पट्टियां कौन सी होती हैं? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग की जो पट्टियां होती हैं ये होती हैं केसरिया, सफ़ेद और हरा। आप लोग देख लीजिए लोगों में केसरिया, सफ़ेद और हरा, और बीच में जो है अशोक चक्र होता है जिसमें चौबीस तीलियां होती हैं, और जो अशोक चक्र होता है ये गहरे नीले रंग का होता है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन जो है, यह कथन किसका है? एक ध्वज न सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। तो ये किसने कहा, ये किसका कथन है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन के रचयिता कौन है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39 जो है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। ऑप्शन जो इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 40 है मतलब 40, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो वंदे मातरम के रचयिता जो हैं ये हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41 जो है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत जो है महात्मा गांधी ने की थी। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था किसने? भगत सिंह ने। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, वंदे मातरम का नारा किसने दिया था? तो वंदे मातरम का नारा जो दिया था ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 जो है, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो का जो नारा दिया था ये दिया था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46 जो है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो जय जवान जय किसान का नारा दिया था किसने? तो ये दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47 जो है, जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी ने। तो अटल बिहारी वाजपेयी ने दिया था जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा। तो ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 जो है ये है, एक धर्म एक जाति और एक भगवान मानव जाति के लिए का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी, नारायण गुरु ने दिया था एक धर्म एक जाति और एक भगवान मानव जाति के लिए, ये नारा जो है नारायण गुरु ने दिया था। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49 जो है, जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। तो इसका जो है बी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 जो है मतलब 50 जो है, आराम हराम है का नारा किसने दिया? तो आराम हराम है का नारा दिया था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51 जो है, वापस वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52 जो है, सुप्रीम कोर्ट ने किस अनुच्छेद के तहत ध्वज फहराने की अधिकार जो है को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 19 ए के तहत जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है इस अनुच्छेद के तहत जो है ध्वज फहराने का अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। friends, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 जो है, भारत का झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा किसने लिखा है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा श्यामलाल गुप्त पार्षद ने लिखा है। तो इनको आप याद रखिएगा, भारत का झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये लिखा है श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54 जो है, राष्ट्रीय झंडा झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय झंडा दिवस जो है ये मनाया जाता है कब? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा 22 जुलाई। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55 जो है, भारत के राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो भारत का जो राष्ट्रीय पशु बाघ है इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, पेंथेरा टाइग्रिस जो है ये भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ का वैज्ञानिक नाम है। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56 जो है, भारत के राष्ट्रीय पक्षी मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका बी करेक्ट हो जाएगा, पावो जो है क्रिस्टेसस, ये जो है मोर का जो है वैज्ञानिक नाम है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57 जो है, भारत के राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा, प्लूटोनिस्टा जो है गेकेटिका, ये जो है जलीय जीव डॉल्फिन का जो है वैज्ञानिक नाम है। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58 जो है, बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय जो पशु था ये क्या था? तो बाघ से पहले जो है भारत का राष्ट्रीय पशु था ये था सिंह। ऑप्शन जो इसका सी करेक्ट हो जाएगा, लाइन था जो है बाघ से पहले, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, भारतीय क्रांतिकारियों की माता किसे कहा जाता है? तो भारतीय क्रांतिकारियों की माता जो कहा जाता है मैडम भीका जी कामा को कहा जाता है। ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, भारतीय राष्ट्रीय गान, भारतीय राष्ट्रीय गान जनगण मन का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया है जो है जनगण मन का अंग्रेजी अनुवाद। इन्होंने ही जो है इसका रचयिता है। जो भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन, इसके रचयिता जो है रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। अगर बात की जाए अनुवाद भी इन्होंने जो है अंग्रेजी में किया है, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61 जो है, भारतीय राष्ट्रीय गान जनगण मन का अंग्रेजी अनुवाद क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये इसका जो है अंग्रेजी अनुवाद है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62 जो है, राष्ट्रगान जनगण मन पहली बार कब गाया गया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में जो है गाया गया। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63 जो है, जनगण मन को संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा 24 जनवरी 1950 को जो है जनगण मन को संविधान सभा ने जो है राष्ट्रीय गान के रूप में अपनाया। तो ऑप्शन जो इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64 जो है, वंदे मातरम को संविधान सभा ने जो है राष्ट्रीय गीत के रूप में कब अपनाया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा जनगण मन को जो है राष्ट्रीय गान के रूप में कब अपनाया? तो 24 जनवरी 1950 को, और ये भी 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया है। तो इस वीडियो में मैंने जो है 60 प्लस मतलब 64 क्वेश्चन कवर किए हैं। फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।